नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल एडिया आपके साथ मैं हूँ काजोन नरायन इस वक्त बहुत बड़ी और दुखत ख़बर सामनी आ रही है अभिनेता सिधार शुकला का गुरुवार को निधन हो गया है आपको तादे हैं कि बिग बॉस 13 के वो विनर रही है और हार्ट अटेक वजो से कूपर अस्पताल में उन्होंने आखरी सास ली है ये बड़ी जानकारी इस वक्त की मिल रही है हार्ट अटेक से अभिनेता का निधन हुआ है मुंबई की कूपर अस्पताल में उन्होंने अंतिम सास ली है बाली का वधू से उन्होंने अपने करियर की शुरवात की और पहचान भी उन्हें वहीं से मिली थी इसके बाद उन्होंने दिल से दिल तक जो सीरियल था जो डेली सोप था उसमें भी काम किया लोगों ने इसे खूब सराहा, खूब प्यार मिला उसके बाद बिग बॉस 13 में वो आए, बिग बॉस 13 में वो विनर भी रहे अब इनेता रजा मुराद हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है रजा मुराजी न्यूजवल इंडिया में सबसे पहले आपको बहुत स्वागत करती हूँ रजा मुराजी बहुत दुखत ख़बर है, एक तालेंटिड आक्टर जो की बालिका वदू जैसे सीरियल से आगे आए एक अच्छी पहचान उन्हें मिली, अभी उन्होंने बिग बॉस जीता, अभी उनकी वेब सीरीज आई थी ऐसे में हाट टेक आ जाना और हमारे बीच से उनका चले जाना बहुत दुखत है समझता हूँ कि शुशन सिंग राजपूत के बाद उस सद्मे से हम अभी नहीं उगरे थे कि ये इस साथ का हमारे लिए सबसे बहाद सत्मा है कि हम सत्मे में भी नहीं सोच सकते थे कि इतना इतना फिट, इतना फुल अफ लाइव इतना फिट, जवान अमर में तिदे की इतना फिटी रुजाने से हमें छोड़ के चला जाएगा ये तो हमने सपने में भी नहीं सोचा था और अब इसकी कहाँ वजा है अबट पुशन से हम पुरी आए उप लाइए कि क्या हुआ था ज़ा है पिस्ते अब बॉस के रवी वार का वार जितवाता है, संड़े के दिन, यह आये थे शेहनास गिल के साथ, और खुब इन्होंने डान्स किया था, खुब पिनरबादे की थे, एक तुम फृट लग रहे थे, अब ऐसा महजवान अचानक छोड़कर चला जाए, बिलकुल रजा जोई कि आपके कभी म मुलाकाद हो पाई है, सिधार शुकला से, कैसे व्यक्तित के थे वो? कभी मैं उनसे परस्颜री नहीं मिला, व्यक्तिकर्स तॉर पे कभी मेरी उनसे मुलाकाद ही हुई, लेकिन मैं उन्हें TV पर दिगता था, बिश्वात में दिखता था और क्या आप में विश्वा था उनमें, क्या विश्वा भी थी, क्या फाइटिंग्स बिल्ट थी, कितनी अच्छी पर्सेलिटी थी उनकी, और लग्यों को बहुत अला भी थे, बिलकुल, यह तो ऐसा है कि इस सत्मे से उभरने में भी हम सब को बहुत समय लगेगा, बिलकुल कर रहा है उनकी महा का सौचकर, कि वह प्रोग्राम में भी अπαता जी का बहुत जिकर को बहुत देए namco, कि माता जी, अपने पियार का इजाब, भी परतते थे तो कुस महा के सिव क्या गुञार हुँदों, वह में वह हमारी समझ के बाहर है, लिए एक तो न मियु रही है, बिल्कुल रजा जी देखें सिर्फ टीवी इंडेस्ट्री ही नहीं बॉलिवुड में भी सिधार शुकला का नाम था क्योंकि हमती शर्मा की दुलहनिया में उन्होंने काम किया तब से उन्हें पैचान बॉलिवुड में भी लेकिन 2020 से लगातार हम देख रहे हैं कि हमारे कई सितारे हमें छोड़ कर जा चुके हैं क्या यह कहा जा सकता है कि बॉलिवुड या टीवी इंडेस्ट्री को किसी के नजर लग गई है देखिये अब ऐसा तो कोई फॉर्मूला नहीं बना है कोई इस भी कर तो आया नहीं है अब कभ इसे जाना है इसका फैस्ट्रा तो नीली शक्त्री वाले करते हैं यह तो पिसी जान के किसी डॉक्तर के किसी बैटिकल साइंस के प्यार में नहीं है हाट अटेक भी होता है लोगों को तिन तिन हाट अटेक होते हैं तिन भी वूप संबल जाते हैं यह नौजवान लगात इतनी कम उमर में प्ला जाता है तो यह तो बहुत जो है यह सोच और समझ के बाहर है यह तो मैं यही कहता हूँ कि बस हम यहाँ पर लाचार है हर इंसान लाचार मज़दूर है क्योंकि जिन्दगी और मौत जो है वो उतके अफ्तियार में नहीं है वो तूपर वाले के अफ्तियार में है बस हम उनकी आत्मा की शांती कर सकते हैं उनके लिए दौा कर सकते हैं और इसके अलावा हम मचबूर हैं इसके अलावा हम कुछ नहीं करते हैं। जानकारी के मताबिक 40 साल के सिधार शुकला की हार्ट अटेक से जान गई है। आज तक भी वो दोस्ती काईम थी। लेकिन शेहनास गिल का दोस्त जादा दिन उन्हें समय नहीं दे सका। और आज दुनिया को अलविदा कह गया। लोग उसे बहुत पसंद कर रहे थे। उसके बाद वो दिल से दिल तक सीरिल में आए। और वहाँ पर रश्मी देशाय जो उनकी को स्टार थी। जैस्मिन भी जैस्मिन भसीन उनकी बहुत अच्छी दोस्त रही है। रश्मी के साथ उनके रिश्टे अच्छे नहीं रहे हैं बिग बॉस में देखा गया। लेकिन उस डेली सोप को बहुत ज़ादा पसंद किया गया। लोगों ने फिर से सिधार शुकला को एकसेप्ट किया। उसके बाद आया बिग बॉस तीरहा। बिग बॉस तीरहा में सिधार शुकला ने जैसे जान डाल दी हो। खुझ सल्मान खान ये कहते वे नजर आते थे कि ये ऐसा सीजन है जो सबसे ज़ादा चुयारपी की मामले में उपर गया है। सबसे ज़ादा लोगों ने सिधार शुकला और शेहनाज गिल की दोस्ती को पसंद किया। सिधार शुकला और रश्मी देशाय के भी जो जगड़े होते थे वो काफी लाइम लाइट में रहे। हाला कि सिधार शुकला पर कई तरह के आरोप रश्मी देशाय ने लगाए। लेकिन शुकला उन आरोपों को दर किनार करते हुए आगे बढ़ते चले गए और आखिरकार जो ट्रॉफी थी वो उन्हें मिल ही गई। वो तस्वीरे लगातार आप चल्जन स्क्रिंग पर देख रहे हैं लेकिन ये नहीं पता था कि जहां ऐसे मुकाम पर वो आए हैं जहां से वो एक अपने करियर को एक बहुत बड़ा ब्रेक एक बहुत बड़ा टेक ओवर देने जा रहे हैं वो मुकाम उन्हें जादा दिन तक नहीं मिल पाएगा अभी दो साल पहले की ही बात है कि उन्हें ट्रॉफी हात लगी और अब हो मारे बेच नहीं रहे हैं 2020 में शृषान सिंग राजपूत जिनोंने खुदकुशी कर ली थी कथित तोर पर अभी तक इस पूरे मामले में जाज परताल की जा रही है और दे थी क्योंकि देखने में बहुत हैंसम और चार्मिंग डेरिंग जो कहना है मूपर कहना है बिग बॉस में हम सब ने देखा लेकिन ये नहीं पता था कि एक नौजवान इस तरह से हमारे बीच से चला जाएगा परिवार के पती लगातार समवेदनाय आ रही है और नीजपल अब ही परिवार के पती समवेदनाय दे रहा है बहुत दुखत खबर है कि अचानक से एक व्यक्ति जो दवाईया लेकर सोया है उसके बाद वो कभी उठी नहीं पाया कूपर अस्पतान ने इस बात की पुष्टी कर दी है कि उन्हें हर्टिटेक आया और अभी तक फिलाल क कोई जानकारी नहीं मिल पाई है लेकिन जानकारी सिर्फ नहीं है कि कूपर अस्पतान ने पुष्टी कर दी है कि हर्टटेक की वजह से सिधार शुक्ला का निधन हुआ है शेहनाज गिल जो उनकी सबसे अच्छी दोस्त ही उनका बुरा हाल है रोरोकर जो उनके चाहने वा तो ऐसे में वो शकित हैं अचंबित हैं कि अचानक से ये क्या हो गया टीवी जगत में शोक की लहर है क्योंकि शिधार शुक्ला सिफ टीवी ही नहीं बॉलीवुड तक उनका सपर रहा है वरुन धवन आलिया भट के फिल्म आई थी हम्टी शुर्मा के दुलहनिया जिसमें सिधार शुक्ला नजर आये थे काफी जादा सरहना उनके काम पिकी गई थी तो ऐसे में बॉलीवुड तक भी शोक की लहर है तमाम फोन कॉल्स परिवार के प्रती सम्वेदनाय देने के लिए आ रहे हैं ट्विटर पर भी लगातार लोग सम्वेदनाय दे रहे हैं ऐसे में जो उनके फैंस थे वो भी लगातार दुख जता रहे हैं उन्हें शुद्धांचली आतर कर रहे हैं कईयों को तो यकीन नहीं हो रहा है क्योंकि एक बड़ी संख्या में उनकी फैन फॉलोविंग थी ऐसे में यकीन कर पाना उनके लिए मुश्किल है जब ये खबर मीडिया में आई तो कुछ लोगों को लगा कि ये सच नहीं है लेकिन जब पुष्टी कर दी गई कूपर अस्पताल की तरफ से तो लोगों को एक भारी मन से यकीन करना पड़ रहा है लेकिन सच्वई है कि शिधार शुकला अब नहीं रहे हैं हम सब के बीच और उनका निधन आज स करें दो सालों में 2020 की हम बात करें दो सालों में हमने बहुत ऐसे अक्टर्स जो रही हैं उनको खो दिया चाहिए वो रिशी कपूर हो चाहिए वो ऐरफान खान हो चाहिए वो शोशार्म सींग राजपूत हो या तमाम टीवी आक्टर हो इन सब को हमने खोया लेकिन ये कहा जा सकते हैं कि वाकई ये बॉलीवूड के लिए और टीवी जगत के लिए एक बुरा दौर है लेकिन मृत्यू किसी की ऐसी नहीं है कि जीवन किसी का निश्चत नहीं है एक नाएक दिन हर किसी को इस दुनिया को अलविदा कहना है लेकिन अचाना किस तरह से शिधार शुकला का निधन वाकई नहीं यकीन हो पा रहा है लेकिन सच यहीं है बिग बॉस से एक बह। बड़ा फेम मिला और एक करियर को तर्न ओवर करने की सिधार शुक्ला कोशिश कर रहे थे पहचान एक बार फिर से बना रहे थे क्योंकि पहचान तो बिक बॉस से मिल गई थी लेकिन आगे अपने करियर को और बिल्ड अप कर रहे थे लेकिन नहीं पता था कि वो दो साल भी इस खुशी को नहीं देख पाएंगे और सुरेंद पाल अभी नेता हमारे साथ जुड़ गए हैं सुरेंद पाल जे सबसे पहले आपका न्यूस्पर्ल इंडिया में बहुत मैं सौगत करती हूं सिदार शुक्ला मेरे साथ दो शो में काम कर चुके हैं जिसमें मैंने पिता की भूमी का निभाई थी इनके साथ जब इनके पहला डेब्यू किया था उसक भी इनके बाबुल का अंगान छूटे ना करके एक शो था था सुनी के उपस जिसमें पहला डेब्यू था इसका इस सुदात का और तब से मेरे साथ जुड़ा हुआ था यह ज़गा था यह अक्सर मुझे फोन मेरे करता था और बहुत लगा था यह था उडर्गा था यह था वर्याइब पहले नाइस व्यूमन तो मैं शुटिंग में हूं इसका मड़ आइलेंड में अब अभी जब नियूज मिली है तो मुझे अभी तद यकीन नहीं हो रहा है कि सिदात आप यह भी आप एक्सिर्ण नहीं दा था अपना स्थार जिम है जिसमें हम लोग साथ में जाके प्रते से लेकिन अभी एक जब से करोना हुआ था जब से हमारी मुलागात थोड़ी सी कम हो गई थी तोड़ा वो कम हो गया था हमारा गया था लेकिन अधरवेश सिधात अलवेश बीन इंटश्वित नहीं वह वह बहुत अभी बहुत किया करते थे और जब बगोस में था तब ही मेरे पास फोन होगे आता रहता था तरव बिलते भी रहते थे धिक बड़ तेरह में शिधार शुकला गए और शुर्वात में वह काफी नॉर्मल रहे बाद में तीखी नोग जोख उनकी घरवालों के साथ होती रह अभी उनकी कुछ दिन पहले ही एक वेब सीरीज आई थी काफी सहाना उसे मिली है शहराज गिल के साथ उनकी दोस्ति की चर्चे सरयाम है रश्मी देशाई के साथ कॉंच्रोवर्सी उनकी रही है लेकिन अगर व्यक्तिकत तौर पर मैं बात करूं तो सिधार शुक्ला किस तर तो बिग बॉस फेम जिधार शुक्ला का निधन हो गया है ऐसे में टीवी जगत में शोप की लहर दोट गई है आपको तादों कि सिधार शुक्ला ने अपनी जर्णी एक डेली सोप्षे शुरू की और वहां से शिरुवात करके वो बिग बॉस 13 तक गए क्योंकि बिग की बीच खुद को एक सितारा बनाना जो सबसे ज़्यादा चमक रहा हूँ वाकई काबिली तारीफ है सिधार शुक्ला लोग बहुत पसंद भी उने करते हैं लेकिन एक तबका ऐसा विधाया जो सिधार शुक्ला से कहीं ना कहीं हलका सा नाराज रहता था क्योंकि सिधार श शुक्ला हम लोगों के बीश नहीं रहे कई लोग तो ऐसे हैं जो डाए हाई फैन है सिधार शुक्ला की उनको यकीन दिलवापाना बेहुद मुश्किल हो रहा है logo से जाना तो है लेकिन इस तरहा से जाना वाकई खलता है बिग बॉस में एक अलग व्यक्तित सिधार शुक् वो भी कुछ सालों पहले इस दुनिया को अलविदा कह चुकी है तो दुख होता है कि एक ऐसा सीरियल जिसने बहुत लाइम लाइट हासिल की बालिका वधू उस समय का ऐसा सीरियल हुआ करता था जो घर घर तक फिमस था शिव और आनन्दी की जो जोड़ी थी ना वो लोगों को बहुत पसंद थी अब दोनों ही इस रियल लाइफ में हम सब के बीश नहीं रहे हैं तो लोग दुखी हैं परिशान हैं उसके बाद उनका सीरियल कलर्स पे ही आया दिल से दिल तक कोस्टार रही रश्मी देशाई रश्मी देशाई सिधार शुकला को लेकर तमाम बाते तमाम अफेर की चर्चा रही हैं और सिधार शुकला कहते भी हैं कि हाँ एक समय था कि इनका और रश्मी का एक रिष्टा था लेकिन बिग बॉस में उन्होंने उस रिष्टे को खराब भी किया लेकिन जाती जाते उस रिष्टे को बहुत अच्छा कर लिया रश्मी देशाय सिधार शुकला को अच्छा एक इनसान मानने लगी है बिग बॉस में सारी जोगरत फैमिया थी वो दूर हो गई थी लेकिन ये नहीं पता था कि उस दिन के बाद से दो साल भी ये चीजे जो हैं ये लाइन बलाइट ये करियर की उचाई तक जाना ये जादा दिन तक नहीं दिक पाएगा दो साल अभी नहीं हुए हैं उस टॉफी को लिए हुए बीश में कहीं सिधार शुकला और शेहनास गिलके में बात करूँ तो इनके वीडियो आलबम भी आए हैं लोगोंने खूब प्यार दिया उसके बाद अब उनकी वेब सिरीज आई उसे भी खूब प्यार मिला